हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे FX2N PLC के बारे में। पिछले वीडियोस में हमने देखा था FX1S मॉडल के बारे में और FX1N मॉडल के बारे में, ठीक है। जो FX2N मॉडल होता है ये FX1S और FX1N की अपेक्षा थोड़ा सा लेटेस्ट होता है। इसमें थोड़े से इनपुट और आउटपुट ज़्यादा होते हैं, मतलब ये PLC बड़े भी होते हैं, थोड़े से अपग्रेडेड होते हैं। तो देख लेते हैं FX2N PLC में क्या क्या फीचर्स होते हैं, कौन कौन से मॉडल्स होते हैं। तो देखिए इस स्लाइड में FX2N PLC के दो मॉडल की डिटेल दी गई है। पहला है बेस यूनिट 16 IOs, मतलब 16 इनपुट आउटपुट, और दूसरा है बेस यूनिट 32 IOs, मतलब 32 इनपुट एंड आउटपुट, ठीक है। अब इनमें देखिए FX2N 16 MRDS, यहाँ पर देखिए FX2N 32 MRDS, ठीक है ना। यहाँ पर MRESUL है, यहाँ पर भी MRESUL है, ठीक है। तो ये जो मॉडल है ये सारे सेम मॉडल लगभग यहाँ पर हैं, कुछ मॉडल नहीं है, उनकी डिटेल मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। तो यदि हम ये डिटेल समझ लेंगे तो ये डिटेल भी हमको समझ में आ जाएगी। इसमें देखिए 16 maximum number of input and output है, यहाँ पर 32 इनपुट एंड आउटपुट है, ठीक है। MR है मतलब ये रिले बेस है, और DS है मतलब ये DC सप्लाई, ठीक। इसमें 24 वोल्ट DC सप्लाई है, 8 इनपुट है, 8 आउटपुट है, ठीक है ना। अब इसके इनपुट टाइप की यदि बात करी जाए, मतलब इसके इनपुट में हम कितना वोल्टेज देंगे, तो इसके इनपुट में हमको 24 वोल्ट DC देना पड़ेगा, सिंक भी दे सकते हैं और सोर्स भी दे सकते हैं, ठीक है ना। जो FX1N PLC थे उनमें सिर्फ सोर्स टाइप हम इनपुट दे पाते थे, इसमें सिंक और सोर्स हम दोनों दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो 32 IOs है उसके लिए भी हम सिंक सोर्स दोनों इनपुट दे सकते हैं। वैसे तो सिंक सोर्स का एक डिटेल वीडियो मैं बनाने वाला हूँ, लेकिन यदि बेसिक बेसिक सिंक और सोर्स के बारे में समझे तो यदि हम किसी मशीन की वायरिंग में सारे PNP सेंसर यूज़ करते हैं, PNP का मतलब वो एक पॉजिटिव इनपुट देता है। सेंसर में तीन वायर होते हैं, ब्राउन, ब्लैक और ब्लू। ब्राउन पर हम पॉजिटिव देते हैं, ब्लैक पर आउटपुट मिलता है और ब्लू पर नेगेटिव होता है, ठीक है ना। तो ब्लैक के थ्रू यदि पॉजिटिव हमें इनपुट मिलता है तो इस PLC पर एक पॉजिटिव 24 वोल्ट मिलेगा, ठीक है ना। अब इनपुट ऑन है या नहीं है उसको कॉमन में अपने को नेगेटिव देना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर कुछ पॉइंट होते हैं जहाँ पर कॉमन लिखा होता है, तो उस कॉमन पर हमको नेगेटिव देना पड़ेगा। और यदि PNP सेंसर यूज़ कर रहे हैं तो पॉजिटिव इनपुट मिलेगा और नेगेटिव तो ऑलरेडी इस पर दिया हुआ है ही सही। तो, तो जिस पॉइंट पर, मतलब x1 पर या x2 पर या x0 पर, जहाँ पर भी वो पॉजिटिव इनपुट मिलता है उस नंबर की LED ऑन हो जाती है और वो इनपुट ऑन हो जाता है, ठीक है। तो सिंक सोर्स का मतलब यही होता है कि हम पॉजिटिव इनपुट भी दे सकते हैं इसको और नेगेटिव इनपुट भी दे सकते हैं।
जो पहले के PLC हुआ करते थे, मतलब FX1S टाइप के जो PLC हुआ करते थे, उन PLC में हम या तो सिर्फ सोर्स टाइप इनपुट दे सकते हैं या फिर सिंक टाइप इनपुट दे सकते हैं। मतलब या तो सिर्फ हम पॉजिटिव इनपुट दे सकते हैं और या फिर हम उसको नेगेटिव इनपुट दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन इन PLCs में वायरिंग के ऊपर डिपेंड करता है, जिस तरह से हम वायरिंग करते हैं उस तरह से हमको सेंसर चूज करने का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है ना। अब देखिए इसमें एक PLC है F X two N sixteen M R U A one slash U L. इसका इनपुट टाइप देखिए 110 वोल्ट AC, ठीक है ना। ये रिले बेस PLC होता है, लेकिन ये हमें 110 वोल्ट AC में भी मिल जाता है। सेम इसी तरह से देखिए F X two N thirty two M R U A one slash U L, इसमें भी 110 वोल्ट AC में एक PLC अवेलेबल है। इनपुट सप्लाई में हम 100 से 240 वोल्ट AC दे सकते हैं, मतलब इसको ऑपरेट कराने के लिए 100 से 240 वोल्ट दे सकते हैं। लेकिन यदि इसके इनपुट के पॉइंट की बात करें, इसके इनपुट पे हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 110 वोल्ट AC ही दे सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से F X two N sixteen M T D S S, इसमें देखिए 24 वोल्ट DC sink source हम दे सकते हैं। ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप आउटपुट होता है। अब देखिए इसमें एक और अलग टाइप का PLC है जिसका ट्रायक आउटपुट है, ठीक है ना। F X two N thirty two M S E slash U L, इसका जो आउटपुट है वो ट्रायक आउटपुट है, मतलब ये ट्रांजिस्टर आउटपुट नहीं है। ट्रायक भी एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस होता है जो कि स्विचिंग करता है, जैसे थायरिस्टर होते हैं, ट्रांजिस्टर होते हैं, IGBTs होते हैं, उस तरह से ट्रायक भी एक स्विचिंग डिवाइस के रूप में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट होता है F X two N thirty two M S E slash U L का, वो ट्रायक आउटपुट होता है, ठीक है ना। 24 वोल्ट DC सिंक ही यूज़ कर सकते हैं, इसमें सोर्स हम यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इसको यदि ऑपरेट करने की बात करें तो 100 से 240 वोल्ट हम दे सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होना है कि इनपुट सप्लाई का मतलब क्या होता है और इसका इनपुट देने का मतलब क्या होता है। इस इनपुट सप्लाई का मतलब ये होता है हम जो PLC को लाइन और न्यूट्रल देते हैं उसको ऑपरेट करने के लिए, मतलब जो इसके अंदर इंटरनली रिले होते हैं, जो इसके अंदर इंटरनली ट्रांजिस्टर होते हैं या ट्रायक होते हैं या इसके अंदर जो कार्ड होते हैं, उसको भी ऑपरेट करने के लिए एक सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। तो वो सप्लाई हमको 100 से 240 वोल्ट AC देना होती है, ठीक है। अब रही बात इसके इनपुट की, ठीक है। तो इनपुट मतलब ये जो X0, X1, X2, X3 जो इनपुट होते हैं, इन इनपुट पर हम 24 वोल्ट DC सप्लाई दे सकते हैं, ठीक है ना। तो मतलब कुल मिला के दो इनपुट सप्लाई होती है। एक इनपुट सप्लाई तो वो जिससे PLC खुद ऑपरेट होता है, PLC के अंदर जो ये LEDs होती हैं ये ऑन करने के लिए हमें पावर की ज़रूरत होती है, इसके अंदर जो कार्ड है वो ऑपरेट होने के लिए, इसका डाटा रीड करने के लिए, प्रोग्राम को रीड करने के लिए, जितना भी फंक्शन इसके अंदर होता है उसके लिए भी इसको एक सेपरेट पावर की ज़रूरत होती है। वो पावर हम 100 से 240 वोल्ट AC इस PLC में देते हैं। F X two N P L C इस तरह से दिखाई देते हैं, इनके मॉडल पर क्लियर लिखा रहता है। यहाँ पर देखिए F X two N thirty two M T, तो एम टी में टी का मतलब ट्रांजिस्टर हो गया, एम का मतलब मेलसेक, ठीक है ना। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए F X two N thirty two M R लिखा हुआ है, तो आर का मतलब रिले बेस हो गया, इसके अंदर स्विचिंग के लिए रिले है।
इसके अंदर स्विचिंग के लिए ट्रांजिस्टर है, ठीक है ना। तो इस तरह से PLC के मॉडल के ऊपर ही उसकी सारी डिटेल लिखी हुई होती है। हम यदि समझना चाहें तो इसके मॉडल से इसकी पूरी डिटेल को समझ सकते हैं कि ये ट्रांजिस्टर बेस है या ये रिले बेस है या इसमें इनपुट एंड आउटपुट की संख्या कितनी है, ठीक है। अब देखते हैं F X two N P L C के अगले मॉडल के बारे में। तो इसमें देखिए 42 IOs भी हैं और 64 IOs भी है, ठीक है ना। F X two N P L C में base unit with 48 IOs P L C होते हैं, उनमें 48 maximum number of input and output होते हैं, 24 इनपुट एंड 24 आउटपुट होते हैं। यदि इसके इनपुट की बात करें तो इसको हम 24 volt DC sink and source दोनों इनपुट दे सकते हैं, ठीक है ना। ये ऑपरेट होता है 24 वोल्ट डीसी पर। ये वाला PLC ऑपरेट होता है 100 से 240 वोल्ट एसी पर, लेकिन इसको जो हम इनपुट देते हैं वो देते हैं 24 वोल्ट डीसी सिंक सोर्स, ठीक है ना। ये रिले टाइप होता है। इसी तरह से देखिए F X two N base unit with sixty four I Os, मतलब इसमें टोटल चौंसठ number of input and output होते हैं, बत्तीस इनपुट और बत्तीस आउटपुट होते हैं। इसमें भी सिंक सोर्स का अपने को ऑप्शन मिल जाता है। इसमें एक PLC 110 वोल्ट एसी में भी है, देखिए F X two N sixty four M R U A one slash U L. Total number of input and output यदि बात करें तो 64 है। ऑपरेट होता है ये 100 से 240 वोल्ट एसी पर, 32 इनपुट है, 32 आउटपुट है। 110 वोल्ट एसी इसको इनपुट दिया जाता है। ये रिले बेस होता है, पावर कंजप्शन इसका 60 वोल्ट एम्पियर होता है और इसका वेट 1.2 केजी होता है। इसी तरह से 64 IOs में ये दो PLC हैं जो कि ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप आउटपुट में भी मिलते हैं। इनको हम इनपुट, सिंक और सोर्स दोनों दे सकते हैं। ये PLC इस तरह से दिखाई देते हैं, मतलब ये PLC थोड़े से बड़े होते हैं। इनसे भी कुछ बड़े PLC और होते हैं, उनकी डिटेल हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए FX2N में base unit with 80 to 128 IOs, मतलब 80 से लेकर 128 इनपुट एंड आउटपुट तक के PLC भी होते हैं। ये है FX2N series के PLC, ठीक है ना। इसमें देखिए ये है FX2N 128 MR, मतलब ये रिले बेस PLC और टोटल इसमें number of input and output 128 है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो इसमें स्क्रू दिए हुए हैं इसका एक बहुत बड़ा फायदा है जो कि पुराने PLCs में नहीं था, मतलब FX1S series की PLC में नहीं था, FX1N series की PLC में भी नहीं था। यदि हमको 128 इनपुट एंड आउटपुट का PLC यदि कभी चेंज करना रहा तो हम इस पूरे PLC के इनपुट को खोलेंगे, फिर आउटपुट को निकालेंगे, उसके बाद PLC को निकालेंगे, फिर PLC नया PLC लगाएंगे, फिर सारे इनपुट आउटपुट कनेक्ट करेंगे, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है कि हमें डाउट होता है PLC माल फंक्शनिंग कर रहा है या कुछ और डिवाइस माल फंक्शनिंग कर रहा है, तो उस डाउट को क्लियर करने के लिए हम PLC को एक्सचेंज करके देख लेते हैं यदि हमारे पास कोई स्पेयर PLC होता है तो। तो यहाँ पर देखिए इनमें जो ये स्क्रू दिए हुए हैं ना, इन स्क्रू से इस पे जो PLC पे इनपुट एंड आउटपुट कनेक्ट होते हैं वो ऐसे के ऐसे ही लगे रहेंगे और ये पूरा का पूरा कनेक्टर बाहर आ जाएगा। ये कनेक्टर भी पूरा बाहर आएगा, ये कनेक्टर भी पूरा बाहर आएगा और ये वाला कनेक्टर भी पूरा बाहर आ जाता है। पूरा PLC इस इनपुट एंड आउटपुट से अलग हो जाता है।
उसके बाद हम PLC को निकाल सकते हैं, दूसरे फिर से PLC को लगाएंगे, फिर हमें ये चार स्क्रू टाइट करने रहेंगे। पूरे इनपुट एंड आउटपुट खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो कुल मिलाकर ये जो PLC लेटेस्ट PLC अपग्रेड होते जाते हैं उनमें कुछ ना कुछ चेंजेस होते ही जाते हैं, ठीक है ना। अब इन PLC के बारे में थोड़ी सी यदि डिटेल देखें तो F X two N eighty M R D S P L C है। इसमें total maximum number of input and output 80 है। पावर सप्लाई इसको हम 24 वोल्ट डीसी दे सकते हैं। 40 इसमें इनपुट होते हैं, 40 आउटपुट होते हैं। इसको सिंक सोर्स दोनों टाइप का इनपुट हम दे सकते हैं, ठीक है। पावर कंजप्शन इसका 40 वाट होता है। ये PLC रिले बेस होता है। इसी तरह से F X two N one twenty eight M T E S slash U L P L C में total 128 number of input and output होते हैं। PLC दिखने में काफ़ी बड़ा दिखाई देता है। चौंसठ इनपुट होते हैं और चौंसठ आउटपुट होते हैं। यदि इसका इनपुट मतलब हम क्या यूज़ कर सकते हैं तो P N P N P N दोनों सेंसर यूज़ कर सकते हैं, मतलब सिंक सोर्स दोनों यूज़ कर सकते हैं। और आउटपुट टाइप इसका रिले होता है, 100 वोल्ट एम्पियर पावर कंज्यूम करता है। वेट इसका लगभग 2 किलो के आसपास में रहता है। इसी तरह से एफ एक्स टू एन में एक PLC और है जो कि मैक्सिमम 128 number of input and output में है, जो कि ट्रांजिस्टर सोर्स टाइप आउटपुट देता है, ठीक है ना। इसका पावर कंजप्शन 100 वाट का होता है। आगे देख लेते हैं special features of Mitsubishi PLC F X two N series में, ठीक है ना। तो जो F X two N series के PLC होते हैं वो 16, 32, 48, 64, 80 और 128 इनपुट एंड आउटपुट के पॉइंट इनमें मिल जाते हैं। और ये रिले बेस भी होते हैं, इनमें ट्रांजिस्टर बेस PLC भी हैं, इसमें 110 वोल्ट एसी के PLC भी हैं, ट्रायक आउटपुट टाइप के PLC भी हैं, सिंक सोर्स दोनों टाइप की सप्लाई इसको दे सकते हैं। तो काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, हम अपनी अवेलेबिलिटी के हिसाब से PLC का चूज़ कर सकते हैं। मतलब यदि हमारे पास 110 वोल्ट एसी की कोई सप्लाई नहीं है तो हम 110 वोल्ट एसी का PLC चूज़ नहीं करेंगे, हम 220 वोल्ट एसी का या फिर 24 वोल्ट डीसी का PLC चूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखो इसमें exchangeable interface module for direct mounting into base unit. इसकी जो माउंटिंग होती है बेस यूनिट वो डायरेक्ट एमसीबी चैनल के ऊपर हो जाती है और ये स्क्रू उसके निकल जाते हैं। तो मतलब हम यदि एक्सचेंज करना चाह रहे हैं, PLC को रिप्लेस करना चाह रहे हैं, तो वायरिंग को हमको ज़्यादा छेड़ना नहीं होता है, सारी वायरिंग यहाँ पर करी हुई होती है। इन स्क्रू को निकाला और दूसरे PLC को बिठाकर फिर से स्क्रू को टाइट कर दिया। Standard programming unit interface, LEDs for indicating input and output status, slot for memory cassette up to 16K steps PLC program. इसमें एक मेमोरी भी हम डाल सकते हैं जिसमें 16K स्टेप का एक PLC program सेव कर सकते हैं, ठीक है ना। इसमें इंटीग्रेटेड रियल टाइम क्लॉक का भी फंक्शन होता है। तो ये सारे फीचर्स होते हैं F X two N P L C में।
और जैसे जैसे PLC लेटेस्ट आते जाते हैं उसमें कुछ ना कुछ अपग्रेड होता रहता है। F X two N P L C, F X one S और एफ एक्स वन एन की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा अच्छा PLC है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने F X two N P L C के बारे में देखा है। नेक्स्ट वीडियो में मित्सुबिशी के किसी और PLC के बारे में देखेंगे और मित्सुबिशी के सारे PLC की डिटेल देखने के बाद फिर हम मित्सुबिशी की PLC programming को सीखेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।